हेलो फ्रेंड्स आज आम इस वीडियो में एपचर के बारे में डिसकस करेंगे फ्रेंड्स अगर आप स्मार्टफोन यूज़ करते हो तो इसमें केमेरा है वो f1.7, f2.0, f3.0, etc. ऐसे देखने को मिलता है अगर आप dsl camera यूज़ करते हो तो वहां आपको range में मिलेगा मतलब वह f3.5, f5.6, f8, etc. वगरे को सेट कर सकते हैं तो आप आज इसके बारे में बताऊंगा कि क्या है यह aperture और किस तरीके से image quality पर एफेक्ट करता है बेसिकल फोटो लेने के लिए है most important चीज वह है light है उदर light है तो हम अच्छी photo क्लिक कर पाएंगे अगर कम light है तो इसके मुझे फोटो आएगी light control होती है चाहे हो DSR हो या smartphone उसमें sensor fix होता है मतलब वह हम change नहीं करता है लेकिन aperture को हम set करके image quality बढ़ा सकते है मतलब friends जितना टाइम में shutter से light अंदर आती है camera तो उस टाइम में image बनते हैं और इस opening को हम aperture कहते हैं हम image quality को shutter speed और aperture से control कर सकते हैं मतलब हम कितनी देर तक shutter open रखना चाहते हैं जितनी देर तक shutter open रहता है उतनी image quality अच्छे आ सकती है मतलब more lights means more brightness जितना बड़ा aperture है उतने ज्यादा light अंदर आएंगे और जितना कम aperture है उतनी कम light आएंगे for example f1.8 f2.0 f4.0 f5.6 f11 f16 f32 etc यह सारे aperture range है जितना aperture नंबर कम होगा आपको इसकी opening बड़ी मिलेंगी और aperture नंबर जितना बड़ा होगा उतना उसका opening कम मिलेंगा अगर हम f1.8 वाले camera से यूज़ करते हैं तो हम particular object को focus कर पाएंगे और background blur आएंगे अगर हम f32 यूज़ करते हैं तो पूरा image आएगा मतलब कि सारा objects clear दिखेंगे image में तो friends अगर हम f1.8 के camera में compare में f2.0 में हमें कम light मिलती है और photo click करने में image में देख सकते हैं जितना f2.0 कम है उतना light हमें मिलती है और हम particular object पर focus करके image ले सकते हैं different device में aperture different होता है for example dsr में f3.0 है और आपके का smartphone है उसमें f2.0 है तो इसका मतलब यह नहीं है कि आपका smartphone better है क्योंकि dsr अगर करें lens smartphone से अच्छा होता है और उस पर depend कर सकता है so basically हम अपने smartphone में तो यह change नहीं कर सकते हैं लेकिन dsr में aperture set कर सकते है so thanks friends watching this video subscribe to jmh channel for more videos thank you